Welcome to new lesson. कल हमने सीखा था अबाउट गूगल मर्चेंट सेंटर, हमने उस पर अकाउंट क्रिएट किया था, देन हमने देखा था कि कैसे कैसे हम अपनी फीड बना सकते हैं। तो फीड बनाने का जो सबसे बेस्ट तरीका है आपका वो है थ्रू गूगल शीट्स। ये हमने कल भी बात की थी कि गूगल शीट्स सबसे बेस्ट तरीका क्यों है फीड बनाने का, क्योंकि अगर आप गूगल शीट्स के थ्रू फीड बना रहे हो तो आप टाइटल को, डिस्क्रिप्शन को और बाकी चीजों को क्या कर सकते हो, इजीली कस्टमाइज कर सकते हो, है ना। आप इजीली कस्टमाइज कर सकते हो। तो गूगल शीट्स के थ्रू आपका प्रोडक्ट फीड बनाना सबसे बेस्ट तरीका है, ठीक है। अब जब आप गूगल शीट्स के थ्रू प्रोडक्ट फीड बनाओगे तो आपको काफी सारी चीजों की इंफॉर्मेशन चाहिए, जैसे आपको चाहिए प्रोडक्ट आईडी, आपको चाहिए प्रोडक्ट टाइटल, आपको बड़ी सारी इंफॉर्मेशन चाहिए, है ना। तो instead of writing everything manually, ठीक है जी, हम हर चीज को मैनुअली नहीं लिखेंगे, हम क्या करेंगे, हम एक प्रोडक्ट फीड बनाएंगे पहले, किसकी हेल्प से, एक प्लगइन की हेल्प से, राइट। वर्डप्रेस प्लगइन की हेल्प से हम प्रोडक्ट फीड बनाएंगे और हम ये जो प्रोडक्ट फीड बनाएंगे इसका डेटा हम यूज करेंगे गूगल शीट्स की प्रोडक्ट फीड बनाने के लिए, राइट। इसका डेटा हम यूज करेंगे गूगल शीट्स की जो हम प्रोडक्ट फीड बनाएंगे उसके लिए, राइट। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें प्रोडक्ट फीड बनाना है अपने वेबसाइट के अंदर, देन हम गूगल शीट्स में प्रोडक्ट फीड बनाएंगे, राइट। तो प्रोडक्ट फीड बनाने के लिए आप सिंपल अपने वर्डप्रेस में लॉग इन करोगे और आप प्लगइन्स में जाओगे and you will go to add new, ठीक है। आप जाओगे सिंपल ऐड न्यू और यहां पे आपको टाइप करना है प्रोडक्ट फीड गूगल, ठीक है। प्रोडक्ट फीड गूगल आपको यहां पे टाइप करना है और आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और आपको यहां पे आना है। आपको ये ऑप्शन दिख रहा है WooCommerce product feed for Google by Web Epic, दिख रहा होगा, देखो Web Epic by Web Epic, ये जो वाला प्लगइन है इसको आप करोगे इंस्टॉल, ठीक है। ये वाला प्लगइन सिंपल सर्च किया प्रोडक्ट फीड गूगल, नीचे आए और ये जो प्लगइन है WooCommerce product feed for Google Bing by Web Epic, just install this, ठीक है जी। ध्यान से देखो, बहुत ही ज्यादा सिंपल है, जस्ट मेक श्योर कि यू आर पेइंग अटेंशन, ठीक है। इंस्टॉल किया, देन क्या करोगे, इसको एक्टिवेट, ठीक है, बहुत ही सिंपल।
फर्स्ट इंस्टॉल देन एक्टिवेट, और जैसे ही एक्टिवेट होगा आपको इधर लेफ्ट हैंड साइड में एक वू फीड करके चीज मिलेगी, वू फीड, ठीक। इसमें एक चीज आ रही है make feed, woo feed, make feed, click make feed. Make feed को क्लिक किया, ये सारे यहां से बंद कर दो। अब टेम्पलेट आ रहा है, यहां पे क्या चुनोगे, google शॉपिंग चुन लो, फाइल नेम लिख दो google product feed, file type लिख लो सीएस, ठीक है। और ये जो ऑप्शन आ रहा है प्रोडक्ट आईडी वगैरह, जस्ट इसको एज इट इज रख दो और यहां से करो सेव एंड जनरेट फीड। देखो यहाँ पे रेड आ रहा है google प्रोडक्ट कैटेगरी, तो यहाँ पे अभी कोई भी कैटेगरी चूज कर लो, कोई भी कैटेगरी चूज कर लो, ठीक है। और यहां से करो सेव एंड जनरेट फीड। अभी फीड जनरेट हो रही है, फीड जनरेट हो गई, राइट। अब ये फीड हमें क्या करनी है, ये फीड हमें डाउनलोड करनी है, ठीक है। अब ये सीएसवी फाइल है, है ना, यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन है, यहां से इसको कर लो डाउनलोड, ठीक है। google product feed डाउनलोड हो गई। अब मैं google ड्राइव खोलता हूं और ये मैं अपलोड करता हूं, ठीक है जी। ये जस्ट मैं आपको दिखाने के लिए कर रहा हूं, आप इसको एक्सेल में भी ओपन कर सकते थे। अब ये डाउनलोड हो गई, इसको ओपन करते हैं, ओपन विद गूगल शीट्स। अब देखो, अब जितने थे प्रोडक्ट देखो सारे यहाँ पे दिख रहे हैं हमें, 31 प्रोडक्ट हैं, उनका नाम दिख रहा है, उनके नाम दिख रहा है, डिस्क्रिप्शन दिख रहा है, लिंक दिख रहे हैं, कंडीशन, ये सारी चीजें, ब्रांड, अवेलेबिलिटी, एमपीएन, ये सब दिख रहा है, राइट। अब आपको क्या करना है, जस्ट इसको आपको सेव कर लेना है। अब हम एक दूसरी फाइल खोलेंगे, ठीक है। अब हम ये तो हमने क्या किया है, प्रोडक्ट फीड हमने डाउनलोड कर लिया ताकि यहां से काफी सारी इंफॉर्मेशन जो है हम, अ, यूज कर सकें, राइट। तो ये मेरे पास आ गया। अब मैं क्या करूंगा, एक दूसरी फाइल खोलूंगा। उस फाइल का लिंक मैंने नीचे इस वीडियो के नीचे वो लिंक दिया हुआ है आपको, राइट। ये फाइनल फीड करके ये फाइल है, ये फाइल मैं खोलूंगा, ठीक है। इसको मैं खोलता हूं, ये फाइल का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, आप वहां से वो ये फाइल डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। ये रही फाइल। अब देखो आपको करना क्या है, इसको एक बार सेव कर लेते हैं। यहाँ पे देखो एक ऑप्शन आ रहा है सेव एज गूगल शीट्स, तो इसे कर लो सेव एज गूगल शीट, ठीक है। ये नीचे लिंक है तो वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। अब देखो करना क्या है, यहाँ पे देखो कुछ इंफॉर्मेशन है जो हमें गूगल को प्रोवाइड करनी है। सबसे पहले क्या है, आईडी, देन टाइटल, प्रोडक्ट का टाइटल, देन प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन, देन गूगल की product category, then product type, link, image link, ये बड़ी सारी चीजें है ना। अब ये सारी चीजें उठा के हम इस फाइल को फिल करेंगे, ठीक है। और ये सारी चीजें उठाओगे कहां से, तो इस वाली फाइल से। सबसे पहले आईडी है इसके अंदर, देखो तो ये आईडी यहां से कॉपी करो और यहां पे पेस्ट कर लो। देन है टाइटल, अब देखो यहां से टाइटल को कॉपी करो और यहां पे पेस्ट कर लो। अब देखो अब हमें क्या करना है, अब आपको क्या करना है, ये सारे अपने प्रोडक्ट के टाइटल पढ़ने हैं और इन टाइटल्स को आपको थोड़ा सा क्या करना है, मॉडिफाई करना है। इन टाइटल्स को आपको ऐसा बनाना है कि ये ज्यादा से ज्यादा सर्च में दिखें, ठीक है। तो अगर देखो जैसे ये है title man black solid biker jacket. अब सपोज करो ये जैकेट किस ब्रांड का है, ये सपोज एडिडास का है, तो मैंने यहां पे लिखा बाय एडिडास, राइट। तो ऐसे थोड़ा सा आपको टाइटल्स को कस्टमाइज करना है। देन डिस्क्रिप्शन, अब आपको डिस्क्रिप्शन भी क्या करना है, कस्टमाइज करना है। ये वाला डिस्क्रिप्शन हमें यूज नहीं करना जो हमने यहां से उठाया है। इस वाली फाइल का डिस्क्रिप्शन भी आप क्या करोगे, अपने हिसाब से कस्टमाइज, ठीक है। तो पहले क्या कस्टमाइज करोगे, टाइटल, ठीक, देन क्या कस्टमाइज करोगे, डिस्क्रिप्शन। तो जैसे पहला प्रोडक्ट था तो इसका डिस्क्रिप्शन देखोगे ना, यहाँ पे तो कुछ नहीं लिखा, मतलब बेकार सा डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है। तो अब इस डिस्क्रिप्शन को पूरा आप चेंज करोगे, ठीक है, इस डिस्क्रिप्शन को आप और बेटर लिखोगे। एक चीज ध्यान रखना, जो गूगल शॉपिंग एड आती है उसका, उसको दिखाने के लिए गूगल क्या यूज करता है, आपका टाइटल और आपका डिस्क्रिप्शन, इन दोनों के बेस पे गूगल वो दिखाता है। तो आपको अपना टाइटल और अपना डिस्क्रिप्शन क्या करने हैं, एकदम परफेक्ट रखने हैं। तो आईडी हमने यहां से उठा ली, ठीक है, टाइटल हमने यहीं से उठाया, बट इसे हम कस्टमाइज करेंगे, और डिस्क्रिप्शन हमने यहीं से लिया है, बट पूरा डिस्क्रिप्शन हम क्या करेंगे, चेंज करेंगे, ठीक है, पूरा डिस्क्रिप्शन हम क्या करेंगे, अपने हिसाब से चेंज करेंगे। ये टाइटल और डिस्क्रिप्शन मैं बता नहीं सकता आपको कितना ज्यादा जरूरी है, यही दोनों डिसाइड करेंगे कि आपकी एड किन सर्चेस पे दिख रही है, किन सर्चेस पे नहीं दिख रही। तो मेक श्योर कि आप टाइटल और डिस्क्रिप्शन को ध्यान से पढ़ रहे हो और इन्हें चेंज कर रहे हो, ठीक है जी। इस फाइल का जो लिंक है वो नीचे मैं वीडियो के नीचे दे दूंगा, वहां से आप ये जो फाइल थी इसको डाउनलोड कर सकते हो, राइट। और ये जो फाइल थी पहले जो मैंने डाउनलोड की थी वो तो आपने सीखा ही कैसे आप उसको डाउनलोड कर सकते हो। और ये वाली फाइल का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। आईडी हमने यहां से उठाया, टाइटल हमने यहीं से लिया, बट हम इसे कस्टमाइज करेंगे, डिस्क्रिप्शन अगेन हम कस्टमाइज करेंगे, ठीक है जी। अब कल के लेसन में हम आगे बढ़ेंगे और ये जो गूगल प्रोडक्ट कैटेगरी है ये सारी चीजें हम फिल करेंगे, ठीक है जी। So thank you so much for watching this lesson.